प्रदेश में पब्लिक ट्रांसपोर्ट सिस्टम के माध्यम से आमजन को सस्ती, सु, सुरक्षित एवं आधुनिकतम यातायात सुविधा सुलभ कराने हेतु राजस्थान रोडवेज द्वारा दो वर्षों में पाँच सौ बसें क्रय करने के साथ ही आठ सौ और बसें सर्विस मॉडल पर लिया जाना प्रस्तावित है। इसके अंतर्गत तीन सौ इलेक्ट्रिक बसें भी शामिल की जाएंगी। प्रदेश में दूरस्थ ग्रामीण क्षेत्रों में भी यात्रियों की सुविधा के लिए लोक परिवहन सेवा प्रारंभ की जाएगी। माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने देश के रेलवे स्टेशंस का विकास कर यात्रियों के लिए आधुनिकतम सुविधाएं सुलभ कराकर पहल की है। इसी तर्ज पर प्रदेश में यात्रियों की सुविधा एवं रोडवेज के कार्य कुशल कार्य कुशलता बढ़ाने की दृष्टि से अजमेर, भरतपुर, दूदू, कोटा एवं उदयपुर सहित दस जिला मुख्यालयों पर आधुनिकतम सुविधा युक्त बस पोर्ट्स स्टैंड्स का निर्माण करवाया जाएगा। साथ ही विभिन्न बस स्टैंड्स, डिपोज एवं वर्कशॉप्स की रिपेयर, मेंटेनेंस एवं पब्लिक फैसिलिटीज हेतु पचास करोड़ रुपए का प्रावधान प्रस्तावित है। बहरोड, कामाडीह, रूपवास भरतपुर, बायतू बालोतरा, श्री डूंगरगढ़ बीकानेर, महुआ दौसा, सपोटरा करौली, मनोहर थाना झालावाड़, धोद खंडेला, सीकर एवं पिंडवाड़ा सिरोही में बस स्टैंड संबंधी विकास कार्य करवाए जाएंगे। राजस्थान राज्य पथ परिवहन निगम की प्रशासनिक एवं संचालन व्यवस्था को बेहतर करने हेतु एक हज़ार छह सौ पचास कर्मियों की भर्ती की जाएगी। शहरी ट्रांसपोर्ट सेवाओं के विस्तार एवं सुदृढ़ीकरण के लिए जयपुर, जोधपुर, अजमेर, उदयपुर, भरतपुर, कोटा एवं बीकानेर जैसे प्रमुख शहरों में सिटी ट्रांसपोर्ट के लिए चरणबद्ध रूप से जी सी सी मॉडल आधारित तीन सौ इलेक्ट्रिक बसेस क्रय की जाएंगी। साथ ही ई बसों के सुगम संचालन हेतु पच्चीस करोड़ रुपए व्यय कर modern shelter cum charging station स्थापित किए जाएंगे।